Google open करने के बाद आपको Digital Saveah Portal को login करना है तो आप देख पारे हैं कि हमारा Digital Saveah Portal login हो चुका है और यहाँ आपको उपर ही देखने के लिए मिल जाता है Service पे Insurance का option तो आपको इस पे किलिक करना है और इधर आपको Insurance Service का option मिलता है इसी पे आप जब नीचे आएंगे तो यहाँ आपको एक option मिलता है Motor Third Party इस पे आपको किलिक करना है यहाँ आपको Search का option मिलता है यहाँ पे आपको Search करना है Digit जैसे आप सर्च करते हैं तो यहाँ आपको दो option मिल जाता है Go Digit General Insurance आपको दोनों में से किसी एक में किलिक करना है आप CST से आपको Login होना है Sign in with Digital सेवा Connect पे किलिक करेंगे थोड़ा सा समय लेगा इसमें तो इस परकार से जो है आपका Go Digit Insurance Portal CST से Login होने के बाद Open हो जाएगा यहाँ आपको एक option मिलता है Motor Insurance इसी पर आपको किलिक करना है Policy Detail में यहाँ अब जिस भी गाड़ी का Insurance बनाना चाहते हैं वो 2-wheeler है या 4-wheeler है तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है 2-wheeler 3rd party क्योंकि अभी जो हमें बाइक का Insurance करना है यहाँ पर पॉलिसी कभर 1-year पहले सेलेक्ट रहता है और यदि भारत सिरीच पर रेश्टेशन है आपका गाड़ी का तो आप एस करेंगे नहीं तो नो पर टीक रहने देंगे और यहाँ पर रेश्टेशन नमबर यानि कि आपका गाड़ी नमबर यहाँ पर इंटर करना है गो डिजिट से जो इंसुलेंस है वो सबसे आसान से हो जाता है और खास बात यह भी है कि यहाँ पर आपको अधार कार्ट पेन कार्ट लगाने के आवसक नहीं पड़ती है यहाँ से आप विदाउट के वाईसी एंसुलें गाड़ी का नाम भी आ जाता है प्लस फ्यूल टाइप वहिकल बेरियंट इसका यहाँ पर आपको सीटी टाइप करना है और यहाँ पर पीन कोड और यह दिए आपका पूलसी समाप्त हो गया तो इस पर टीक कर देंगे और इसके बाद आपको गेट कोड़ पर किलिक करना है इसको एस करेंगे तो अभी आप देख पा रहे हमारा जो प्रिमियम है बारा सो पचासी रुपए दिखा रहा है क्योंकि इसमें जो अभी पीए कभर सामिल है यानि कि ड्राइबर को भी यह कुछ होता है तो इसमें भी इंकुलूड है तो हम उसे भी हटा देंगे तो आप और का नाम दिख जाता है यहां पर Leon का मॉबाइल आपको ट tenha कर देना है और यहां पे ओनर का इमेल इडि है तो आप टाइप कर देंगे और यहाँ पर owner का जो है address भी देखने के लिए मिल जाता है इसके बाद scroll करके नीचे आएंगे तो friends इस पर जो अभी जो tick लगा हुआ है यदि आप owner से आधार कार्ट, pen card लिए हैं तो आपको इस पर tick रहने देना है और आपको अधार का detail और pen card का detail उपर डालना है वो भी हम आपको अभी दिखा देते हैं यहाँ पर आपको pen number select रहना रखना और यहाँ पर pen number type करना और यहाँ पर date of birth और उसके बाद आपको आगे बढ़ना और यदि आपके पास pen card उसका नहीं है तो उस इस्तिती में और यदि आप चाहते हैं कि हमें KYC नहीं करना है without pen card, without अधार का हमें insurance करना है तो आपको इस पर जो है click करना है I will complete KYC verification process later इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप से अधार काट pen card का कोई भी detail नहीं मांगा जाएगा और नीचे आएँगे यहाँ पर आपको vehicle detail एक बार match कर लेना है यहाँ पर चेचिस नमबर देखने के लिए मिलता है इसकाद यहाँ पर engine number और यहाँ पर policy starting date यह सारा match करने के बाद यहाँ आपको save code पर click करना है तो आप यहाँ देख पार है हमारा जो है इसके बाद generate policy पर click करेंगे फिर से यहाँ हम pay पर click करेंगे CSC ID का जो password है वो enter करेंगे validate पर click करेंगे CSC wallet का जो pin है 6 अंका वो डालेंगे और इसके बाद pay पर click करेंगे तो इससे जो है हमारा payment successful हो गया है तो आप देख पार है हमारा policy successfully generate हो चुका है यहाँ हम download policy पर click करके policy download कर लेंगे तो इसका पहला page जो है customer को print करके दे देना है तो friends आज के इस वीडियो मैंने आपको बताया कि go digit के साथ आप किस परकार से insurance करेंगे अपने bike का third party और सब company के अपेक्षा go digit से insurance करना बहुत ही आसान है और आपको इसमें ज्यादा समय भी नहीं लगता है तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद्र अपको इसने करेंगे लिए एक प्रप्राइब करेंगे